हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल BullBear Stock पर।
एक टाइम था जब हस्बैंड अपने घर पर खाना खा रहा था, लेकिन उसको पता चला कि सब्जी में तो नमक है ही नहीं। उसने डरते हुए पत्नी से पूछा, जी सब्जी में नमक नहीं है? तो वाइफ का जवाब आया, खा ले, आज सब्जी थोड़ी जल गई थी। अब पति को गुस्सा तो आ ही रहा था, लेकिन उसने गुस्से को प्यार में बदलते हुए पूछा, जी नमक तो आप उसमें डाल ही सकते थे। तो वाइफ ने कहा, हम जले पर कभी भी नमक नहीं डालते। चलिए बढ़ते हैं आज के कंपनी शेयर की तरफ। Tejas Networks Limited, ये कंपनी टेलीकम्युनिकेशन इक्विपमेंट सेक्टर में है, जो एक optical and data networking product company है। शेयर का करंट प्राइस 164, बुक वैल्यू 117, जबकि स्टॉक फिलहाल 1.40 टाइम्स ट्रेड कर रहा है अपनी बुक वैल्यू से। शेयर होल्डिंग पैटर्न की तरफ चलते हैं, जहां फाइनेंशियल पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स की 21.24%, डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स की 8.39% और पब्लिक की 70.47% होल्डिंग्स है। कंपनी पर debt 23.7 crore, free cash flow minus ninety two crore, annual profit minus two thirty seven crore. Debt free तो हम इसको कंसिडर नहीं कर सकते। किसी भी कंपनी को चलाने के लिए पैसों की जरूरत होती है। इसके डेटर डेज ही 351, जो काफ़ी ज़्यादा है। लास्ट थ्री इयर्स का रिटर्न ऑन इक्विटी लो होने के साथ कंपनी की कॉस्ट ऑफ बोरोइंग्स ज़्यादा दिखाई देती हैं। आप शेयर प्राइस को देखें, नाइनटीन फेब से लगातार गिरावट पर है। देखो, शेयर का अप एंड डाउन होना काफ़ी सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। डेटर डेज 351 होना इनको पैसा मिलने में देरी के बराबर ही तो है। 2017 में कंपनी का प्रॉफिट 93 करोड़ का था, 18 में ये बढ़कर 107 करोड़ हो गया, 19 में प्रॉफिट 147 करोड़ का रहा तो 20 में 237 करोड़ का लॉस। मानो आप एक बिजनेसमैन हैं और मेरे को आपने एक करोड़ की सर्विस दी है, लेकिन मैंने आपका पैसा एक साल के बाद दिया, तो इतने आपके बिजनेस की फाइनेंशियल अफेक्ट तो होगी ही। Return on capital employed minus eleven point two percent, return on equity minus twenty point one percent और earning per share minus thirteen point three. आप ये सब देखकर तो समझ ही सकते हैं, अगर ये कंपनी नियर फ्यूचर में कुछ अच्छे डिसीजन ले तो शेयर प्राइस भी हमें बढ़ता नजर आएगा और फाइनेंशियल भी अच्छे रहेंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.